अकोला जिले में मूंग की फसल पर अज्ञात रोग के कारण हजारों हेक्टेयर फसल बर्बाद हो गई है। मूंग को नगद फसल के रूप में देखा जाता है, परंतु इस साल किसानों के हाथों से नगद फसल भी चली गई है। खरीफ की नगद फसल के रूप में पहचाने जाने वाले मूंग और उड़द फसल पर अकोला जिले में लीप क्रिंकर नामक अज्ञात रोग ने आक्रमण किया है, जिसके कारण किसानों को कम दिनों में मिलने वाली नगद फसल बर्बाद हो गई है। इस बार किसानों ने नगद फसल के रूप में बड़े प्रमाण में मूंग की बुआई की थी। इस साल मूंग की फसल पर अज्ञात रोग के अलावा मावा, तुड़तुड़े, लाल कुली, फूल कीड़े का बड़े प्रमाण में प्रादुर्भाव हुआ है, जिसके कारण मूंग की फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई है। मूंग की फसल पर रोग का प्रादुर्भाव होने के बाद किसानों ने मूंग पर कीटनाशक का दो से तीन बार छिड़काव भी किया है, परंतु इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ है, जिसके बाद त्रस्त किसानों ने मूंग की फसल पर ट्रैक्टर चला दिया है। प्रत्येक एकड़ तीन से चार हजार का खर्च किसानों ने किया है, परंतु इससे किसानों को किसी भी प्रकार का लाभ नहीं हुआ है। मूंग पर आए अज्ञात रोग ने किसानों के हाथों से नगद फसल छीन ली है। इस साल खरीफ हंगाम में मूंग पर विषाणु जनित रोग लीप क्रिंकल के वायरल अटैक के कारण अकोला जिले में मूंग फसल का भारी नुकसान हुआ है। इस साल अकोला जिले में तकरीबन इक्कीस हजार हेक्टेयर जमीन पर मूंग की बुआई की गई है, जिसमें से कई किसानों ने सैकड़ों हेक्टेयर मूंग की फसल उखाड़ फेंकी है। मूंग जैसी नगद फसल हाथ से जाने के कारण किसानों में मायूसी छा गई है। ग्रामीण इलाकों में किसान नगद फसल से हाथ धोने के कारण उदास नजर आ रहे हैं। हाथरुन से काजी मेहंदी हसन की रिपोर्ट।